नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। विपक्ष आरोप लगा रहा है कि BJP और Sangh Pariwar देश में Hindu Muslim के बीच नफरत फैला रहे हैं। राहुल गांधी बार बार ट्वीट करके आरोप लगाते हैं कि BJP और आरएसएस ने देश में केरोसिन छिड़क दिया है। वह दावा करते हैं कि उनकी मोहब्बत की दुकान में ही भारत को जोड़ने का सामान मिलता है। दूसरी ओर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बयानबाजी के चक्कर में ज्यादा नहीं पड़ते हुए अल्पसंख्यक समुदाय के सर्वांगीण उत्थान पर ध्यान दे रहे हैं। पहले की सरकारों की तुष्टीकरण की राजनीति को नकारते हुए मोदी ने शासन के पहले दिन से सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास का जो मूल मंत्र दिया है, उसी को आधार बनाकर वह अपनी योजनाओं को तैयार कर रहे हैं और उन्हें पूरी पारदर्शिता के साथ लागू करवा रहे हैं। अल्पसंख्यक समाज, खास तौर पर मुस्लिम महिलाओं की आज़ादी के बाद यदि किसी सरकार ने सुध ली तो वह मोदी सरकार है। मोदी सरकार ने उन्हें तीन तलाक से आज़ादी दिलाई और तमाम योजनाओं का लाभ देकर उनकी आर्थिक और सामाजिक स्थिति को भी सुधारा। इसके परिणाम भी दिखने लगे हैं। हाल ही में केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान ने कहा था कि तीन तलाक संबंधी कानून लागू होने के बाद से ऐसे मामलों में नब्बे प्रतिशत की कमी आई है, यानी यह कानून असरकारी रहा है। अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कहा है कि तीन तलाक पर प्रतिबंध लगाने के उनकी सरकार के फैसले से मुस्लिम महिलाओं में सुरक्षा की भावना बढ़ी है। उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से आगामी रक्षाबंधन के त्यौहार के दौरान अधिक से अधिक मुस्लिम महिलाओं तक पहुंचने को कहा है। हम आपको बता दें कि मोदी ने सोमवार रात पश्चिम बंगाल, ओडिशा और झारखंड के भाजपा और राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के सांसदों की एक बैठक में यह टिप्पणी की, जिसमें उन्होंने और BJP के अन्य वरिष्ठ नेताओं ने समाज के विभिन्न वर्गों के लिए केंद्र सरकार की विभिन्न विकास पहलों को भी रेखांकित किया। बैठक में मौजूद कुछ सांसदों ने कहा कि मोदी ने समाज के हर वर्ग से जुड़ने की जरूरत पर जोर दिया और उसके बाद मुस्लिम समाज में एक बार में तीन तलाक की प्रथा पर प्रतिबंध लगाने के अपनी सरकार के फैसले का भी उल्लेख किया। बैठक में मौजूद कुछ सांसदों ने कहा कि प्रधानमंत्री ने उनसे अल्पसंख्यक समुदाय की महिलाओं तक पहुंचने के लिए रक्षाबंधन के दौरान कार्यक्रम आयोजित करने को कहा। रक्षाबंधन का त्यौहार इस साल तीस अगस्त को पड़ेगा। हम आपको बता दें कि मोदी अक्सर मुस्लिम महिलाओं के लिए अपनी सरकार के सुधार उपायों को रेखांकित करते रहे हैं। अपने हालिया मन की बात संबोधन में उन्होंने कहा था कि इस साल चार हजार से अधिक मुस्लिम महिलाओं का महरम के बिना हज करना एक बड़ा परिवर्तन है। उन्होंने जोर देकर कहा था कि पिछले कुछ वर्षों में उनकी सरकार द्वारा हज नीति में किए गए बदलावों के साथ अधिक से अधिक लोगों को वार्षिक तीर्थ यात्रा पर जाने का मौका मिल रहा है। हम आपको यह भी बता दें कि BJP आजकल खास तौर पर पसमांदा मुस्लिमों को पार्टी से जोड़ने पर ध्यान दे रही है। पिछले दिनों अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के पूर्व कुलपति तारिक मंसूर को पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया। इसके अलावा केरल के पसमांदा मुस्लिम अब्दुल्ला कुट्टी को भी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया। इस तरह पहली बार BJP में राष्ट्रीय उपाध्यक्ष पद पर दो मुस्लिम हैं। इसके अलावा BJP कई राज्यों में स्नेह यात्रा का आयोजन कर भी मुस्लिमों के बीच पहुंचने की कोशिश कर रही है।
जहां तक तीन तलाक संबंधी कानून की बात है तो आपको बता दें कि मोदी सरकार ने इस प्रथा को अपराध घोषित कर दिया है। मुस्लिम महिला विवाह अधिकार संरक्षण विधेयक 2019 में संसद द्वारा पारित किया गया था, जिसमें एक बार में तीन तलाक की प्रथा को अवैध घोषित किया गया था। इस अपराध के लिए पति को जेल की सजा हो सकती है। बहरहाल BJP और NDA सांसदों के रक्षाबंधन त्योहार मुस्लिम महिलाओं के साथ मनाने संबंधी मोदी के निर्देश पर जब हमने विश्व हिंदू परिषद की प्रतिक्रिया जाननी चाहिए तो आइए देखते हैं संगठन के केंद्रीय सहमंत्री विजय शंकर तिवारी ने क्या कहा। प्रधानमंत्री जी ने NDA के सांसदों को कहा है कि इस बार रक्षाबंधन मुस्लिम महिलाओं के साथ मनाएं।
मुस्लिम महिलाएं भी इन लोगों से परेशान हैं।
जी।
मुस्लिम महिलाएं कौन से इनसे बड़ा खुश है? जरा जिनको मुसलमानों में महिलाओं को आधा माना जाता है, और आपको शायद ध्यान में होगा कि प्रॉपर्टी का हिस्सा जब बंटवारा होता है तो अगर पुरुष को एक रुपए दिया जाएगा तो इनको आधा मान करके आधा दिया जाएगा।
जी। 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 जी।
ये ये 2023 है, ये छठी सातवीं शताब्दी नहीं है।
जी।
आज की महिला चाहे मुसलमान की हो चाहे हिंदू की महिला हो, वो बहुत सजग है, वो अपने कर्तव्य भी जानती है, वो अपने अधिकार भी जानती है।
जी। जी।
तो वो जो मुस्लिम महिलाएं हैं वो भी इन दरिंदों से पीड़ित हैं, तो उनकी रक्षा के लिए भी हमें खड़ा होना पड़ेगा।
जी। जी। जी।
ऐसा नहीं है, उनकी रक्षा के लिए हमें खड़ा होना पड़ेगा।
जी।
वो मुस्लिम की बेटी हो चाहे हिंदू की बेटी हो, बेटी की हो, सब हमारी बहन माताएं माताएं बहन है।
जी। जी।
ये हमारा दर्शन है, यही हमारी दृष्टि है और मुझे लगता है ये करना चाहिए।
जी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।